MS धोनी को बीच मैदान पर आया अगुसा, साथी खिलाडी को ही लगाई फटकार. भारत और आस्ट्रेलिया के बीच खेले गए दूसरे वंडे मैच को टीम इंडिया ने 6 विकेट से जीत कर सीरीज को एक रिनेग की बराबरी पर ला दिया है. एडिलेग में भारत की जीत में एहम भूमिका निभाई टीम इंडिया के पूर्व कप्तान MS धोनी ने. माही ने इस मैच में 54 गेंदो पर 55 रन की पारी खेली. लेकिन इस मैच में एक ऐसा समय भी आया जब कूल कूल रहने वाले धौनी को गुस्सा आया और उन्होंने टीम इंडिया के अपने साथी खिलाडी को ही फटकार लगा दी. इस मैच में धौनी जब दिनेश कार्तिक के साथ अंतिम समय में बल्लेबाजी कर रहे थे तब ही एक घटना घटी. धौनी को बीच मैदान पर ही गुस्सा आ गया. धौनी युवा खिलाडी खलील एहमद पर गुस्सा होते दिखे. खलील को इस मैच में खेलने का मौका नहीं मिला था. उनकी जगह मुहमद सिराज को टीम में शामिल किया गया था. भारत की बल्लेबाजी के दौरान खलील धौनी के लिए पानी लेकर आए. उनसे गलती हुई और वह पिच के बीच से ही गुजर गए. पूर्फ कप्तान धौनी को यह बात नागवार गुजरी और उन्होंने खलील को डाटने लगे. धौनी ने लगाया विनिन शौर्ट.